तो दोस्तों अगर इस तरह का प्रॉब्लम आपको भी आ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये वाला प्रॉब्लम अगर आपको आ रहा है क्रोमाटून एप्लीकेशन में तो उसको कैसे फिक्स कर सकते हो, कैसे इसको सही कर सकते हो। इस प्रॉब्लम को सही करने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे आपको तीन तरीके बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखना और वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना, नहीं तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि मैंने इसको कैसे सही किया है। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप क्रोमाटून एप्लीकेशन के लिए बहुत सारे पीएनजी कैरेक्टर डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो भी आप कहाँ से डाउनलोड करें, वो भी बिल्कुल फ्री में। इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत सारे कैरेक्टर डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको कभी भी कैरेक्टर की कमी नहीं होगी। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि अगर आपके क्रोमाटून एप्लीकेशन में इस टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है तो उसको कैसे सही करें। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से क्रोमाटून एप्लीकेशन से बैक कर लेना है। उसके बाद आ जाना है रिमूव डॉट बी जी पे, ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लें। उसके बाद यहाँ पे अपलोड इमेज पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी कैरेक्टर आप ऐड करना चाहते हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। ये पीएनजी कैरेक्टर है, ठीक है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा आपको वेट करना है। वेट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं बैकग्राउंड यहाँ से रिमूव हो जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइल डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ से हम बैक कर लेंगे, फिर से आ जाएंगे अपने क्रोमाटून एप्लीकेशन में और उसके बाद यहाँ पे उस कैरेक्टर को इंपोर्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हम चले जाएंगे कैरेक्टर नंबर पे, उसके बाद यहाँ पे नीचे आ जाएंगे, इंपोर्ट कस्टम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ्रॉम ड्राइव पे हम टिक मार्क कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लोड पे क्लिक कर लेंगे और गैलरी को ओपन कर लेंगे। गैलरी को ओपन करने के बाद यहाँ पे उस फोल्डर को ओपन कर लेना है जहाँ पे आपने डाउनलोड किया था। उसके बाद उस फाइल को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ओके पे क्लिक कर दिया, कैरेक्टर यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। पर यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ पे पहले तो इसकी क्वालिटी डाउन हो जाएगी और उसके बाद यहाँ पे जो इसकी मूंछ ब्लैक कलर की थी वो भी यहाँ से गायब हो चुकी है, ठीक है। तो अगर आप रिमूव डॉट बी जी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे तो दोस्तों आपके सामने ये प्रॉब्लम आ सकता है, इसकी मूंछ गायब हो सकती है या फिर दोस्तों कोई ना कोई पार्ट गायब हो सकता है और कैरेक्टर की क्वालिटी भी दोस्तों डाउन हो जाएगी। अब इसका जो मूंछ गायब हुआ उसको सही करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इसको जूम करना है। पहले यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको जूम करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा इरेज एंड रीस्टोर का, ठीक है। यहाँ पे आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रीस्टोर पे क्लिक करना है और उसके बाद जहाँ का पार्ट गायब हुआ है वहाँ पे आपको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं वो पार्ट आ चुका है और उसके बाद आपको क्या करना है, डन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद फिर से आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद फिर से यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ से आपको फिर से बैक कर लेना है। बैक करने के बाद फिर से क्रोमाटून एप्लीकेशन में आ जाते हैं और फिर यहाँ पे मैं आपको इंपोर्ट करके दिखा देता हूँ। रिमूव डॉट बी जी से मैंने इसको सही तो कर दिया, इसको यहाँ पे इंपोर्ट करके भी आपको दिखा रहा हूँ। फिर भी दोस्तों आपको यहाँ पे एक प्रॉब्लम तो आएगी, कैरेक्टर का जो क्वालिटी रहेगा वो फिर भी डाउन रहेगा। तो चलो यहाँ पे मैं फोल्डर को सिलेक्ट करके उसके बाद यहाँ पे फाइल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे ओके कर लेते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कैरेक्टर का मूछ वगैरह तो आ चुका है, फिर भी दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम लग रहा होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी क्वालिटी अलग से डाउन है।
अब यहाँ पे मैं दोस्तों टैब में आपको बताता हूँ, इसलिए मुझे ज़्यादा सही से दिख रहा है। आपको शायद क्वालिटी इसकी डाउन नहीं लग रही हो, लेकिन मैं यहाँ पे टैब में देख रहा हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा क्वालिटी इसका डाउन लग रहा है। तो यार एक तो ये तरीका है कि आप इस प्रॉब्लम को ऐसे सही कर सकते हैं, उसका बैकग्राउंड रिमूव करके रिमूव डॉट बी में जाके। तो चलो अब दूसरा तरीका भी जान लेते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे सही किया जा सकता है।
तो दूसरे तरीके से कैसे सही कर सकते हैं, उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है क्रोमाटून्स ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद आपको सर्च कर लेना है। उसके बाद जो पहला लिंक आपको मिलेगा उस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो चलो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्यूटोरियल का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड आ रहा है, तो हम यहाँ पे ऐड को पहले कट कर लेते हैं। कट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करके आना है। थोड़ा थोड़ा आपको नीचे स्क्रॉल करके आ जाना है। तो यहाँ पे थोड़ा और आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों अब आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हिंदी वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज, ये आपको यहाँ पे ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। अब उसके बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का आपको ऑप्शन मिल रहा है। इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको रिडायरेक्ट कर देगा गूगल ड्राइव पे। यहाँ से दोस्तों आपको क्रोमाटून एप्लीकेशन के बहुत सारे पीएनजी कैरेक्टर मिल जाएंगे। यहाँ से आप किसी भी कैरेक्टर को डाउनलोड भी कर सकते हो और उससे एनिमेशन भी करा सकते हो। अभी यहाँ से मैं आपको कैरेक्टर को डाउनलोड भी करके दिखाऊंगा और क्रोमाटून एप्लीकेशन में जाके इसको इंपोर्ट करके एनिमेशन भी करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जितने कैरेक्टर मिलते हैं ये सारे कैरेक्टर क्रोमाटून एप्लीकेशन के, ये सारे कैरेक्टर आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आ जाना है, यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो जाएगा। अब यहाँ पे एक फाइल और डाउनलोड कर लेता हूँ, सिटी मैन का, इसको हम यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे एक कैरेक्टर को और डाउनलोड कर लेते हैं जिसका नाम है पुलिस। यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आ जाते हैं, डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हमने तीन कैरेक्टर डाउनलोड कर लिए हैं। अब यहाँ से हम कर लेते हैं बैक और आ जाते हैं क्रोमाटून एप्लीकेशन में। और यहाँ पे मैं इसको इंपोर्ट करके दिखाता हूँ कि जो हमने पहले बैकग्राउंड को रिमूव किया है रिमूव डॉट बीजी से जाके इसमें, और जो हमने ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया है उसमें, दोनों में फ़र्क क्या है। अगर आपको दोनों में फ़र्क देखना है तो मोबाइल को फुल स्क्रीन पे कर लीजिए और वीडियो की क्वालिटी को आपको टेन एटी पी पे कर लेना है। अब यहाँ पे हमने कैरेक्टर को इंपोर्ट कर दिया जो हमने वेबसाइट से डाउनलोड किया था। यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने वेबसाइट से डाउनलोड किया था उसको हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया है और जिसका हमने बैकग्राउंड यहाँ पे रिमूव किया था उसको भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप खुद देख सकते हैं जिस कैरेक्टर को हमने वेबसाइट से डाउनलोड किया था उसकी क्वालिटी क्या है और जिसका हमने पीएनजी बना के मतलब रिमूव डॉट बीजी से उसका बैकग्राउंड रिमूव किया था उसकी क्वालिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ तीसरे तरीके की। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको देने वाला हूँ बहुत सारे कैरेक्टर। तो इन सारे कैरेक्टर को आप क्रोमाटून एप्लीकेशन में बहुत ही आसानी से इंपोर्ट कर सकते हो और उससे कोई भी एनिमेशन करा सकते हो। अब इसको कैसे डाउनलोड करना है तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, जो वीडियो आप देख रहे हो उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा। यहाँ पे मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ओपन कर लिया है।
ओपन करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा आपको नीचे आना है, स्क्रॉल करके यहाँ पे आपको मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है पहले। अब उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पे आपको एक टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे आपको करना है क्लिक। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो मेरे टेलीग्राम वाले चैनल पे आप स्विच हो जाएंगे। वहां पे जाके आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और उसके बाद वहीं पे आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक को आपको ओपन कर लेना है जो कि मेरे गूगल ड्राइव का लिंक होगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप मेरे गूगल ड्राइव में आ जाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आपको फ्री में बहुत सारी चीज़ें डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको क्रोमाटून के लिए कैरेक्टर चाहिए तो यहाँ पे आपको क्रोमाटून वाले फोल्डर पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको कैरेक्टर का ऑप्शन बहुत सारा मिल जाता है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको पीएनजी कैरेक्टर वाले फोल्डर पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे तीन फोल्डर आ जाएंगे। यहाँ पे अभी आपको दो ही फोल्डर दिख रहा है, यहाँ पे आपको तीन फोल्डर दिखेगा।
तीसरा फोल्डर होगा एनिमल कैरेक्टर का।
तो दोस्तों आप यहाँ से कोई भी कैरेक्टर डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे ह्यूमन, चाहे एनिमल, चाहे बर्ड, चाहे कोई भी कैरेक्टर आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको यहाँ पे बहुत सारे कैरेक्टर देखने को मिल जाएंगे। ये सारे कैरेक्टर दोस्तों आपके लिए बिल्कुल फ्री है। ये सारे कैरेक्टर आप डाउनलोड कर सकते हो, अपने क्रोमाटून एप्लीकेशन में इसको यूज कर सकते हो, एनिमेशन वीडियो बना सकते हो। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत सारे कैरेक्टर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको कैरेक्टर का मैप भी मिल जाता है। जो भी कैरेक्टर आप यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस कैरेक्टर को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में तीन तरीके बताए हैं कैसे आप उस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो और कैसे दोस्तों आप नए कैरेक्टर को डाउनलोड कर सकते हो, कहाँ से आपको कैरेक्टर को डाउनलोड करना है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। उस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए दोस्तों एक ही तरीका वही है जो आपने पहले स्टार्टिंग में देखा है। दोस्तों क्रोमाटून एप्लीकेशन में आप कोई भी कैरेक्टर को इंपोर्ट करते हो तो उसका बैकग्राउंड का रिमूव होना जरूरी है। अगर बैकग्राउंड रिमूव नहीं होगा तो वो प्रॉब्लम आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको किसी तरह से बैकग्राउंड को रिमूव कर देना है, लेकिन आप अगर बैकग्राउंड को रिमूव करेंगे तो उसका क्वालिटी थोड़ा सा डाउन हो जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे देख लेना कि अगर आपको बैकग्राउंड को रिमूव करके यहाँ पे यूज़ करना है तो आप उस तरह से कर सकते हैं, और अगर आप नए कैरेक्टर को डाउनलोड करके उससे एनिमेशन कराना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बता ही दिया है, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद कोई भी एनिमेशन आप उससे करा सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो में सारे प्रॉब्लम आपके सॉल्व हो चुके होंगे। अगर दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम और आता है तो हमारे इंस्टाग्राम चैनल पर जाके डीएम करें, मैं उसका रिप्लाई जरूर देता हूँ। वहाँ पर जाके आप डीएम करेंगे तो मैं आपसे बात करूँगा और आपके प्रॉब्लम को सॉल्व भी करूँगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर देना, और वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। तो चलो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं इस चैनल के अगले वीडियो में।